नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अजय देवगन ने 32 साल पहले फिल्म फूल और कांटे से बॉलीवुड डेब्यू किया था। 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज हुई इस फिल्म में अजय ने दो चलती हुई बाइक पर खड़े होकर एंट्री मारी थी। बुधवार को फिल्म इंडस्ट्री में 32 साल पूरे होने पर अजय देवगन ने अपना एक पुराना इंटरव्यू वीडियो शेयर किया। इस वीडियो में अजय बता रहे हैं कि अपनी डेब्यू फिल्म को थिएटर में देखने का उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा। सोशल मीडिया पर इसे शेयर करते हुए अजय ने लिखा, 32 साल। वहीं वीडियो में अजय ने बताया, गैलेक्सी में हमारी फिल्म का प्रीमियर था। इसके अलावा जेमिनी थिएटर में भी इसका एक शो चल रहा था। वहाँ सारे टिकट बिक चुके थे। मैंने प्रोजेक्शन रूम से झांक कर देखा, फिर हॉल में गया और सबसे आगे वाली लाइन में जाकर बैठ गया। जब कॉलेज की लड़की गाना चला तो लोगों ने सिक्के फेंकना शुरू कर दिए। उनमें से कुछ सिक्के मेरे सिर पर पड़े। मैंने उन्हें उठाया और अपने पास रख लिया। बाद में मैंने उन सिक्कों को फ्रेम करवाया। अजय ने अपनी पोस्ट में इस वीडियो के अलावा कुछ तस्वीरें भी शेयर की। एक तस्वीर में वो पिता वीरू देवगन के साथ नजर आ रहे हैं, जो मशहूर स्टंट डायरेक्टर भी थे। वहीं उन्होंने फिल्म से जुड़ी कुछ फोटोज और फूल और कांटे की इमोजी वाली एक फोटो भी शेयर की।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।